है दोस्तों मैं यश्मन्त आपको स्वागत करता हूँ मेरे इस यूटूब चैनल में मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आपके Android TV में motion वाला screen से वल सेट करना है जी हाँ दोस्तों Android TV जो आता है वो बहुत सारे limitations के साथ आता है जिसमें आप mobile की तरह हर चीज कस्टमाइज कर नहीं सकते हो लेकिन कुछ applications और कुछ tricks के मदद से आप उसको कस्टमाइज कर सकते हो और आपका Android TV दिखने में बहुत ही beautiful और stunning दिखने वाला है इस tricks की वज़ा से तो दोस्तों यह कैसे आपके Android TV में set करना है चलिए जानते हैं दोस्तों अगर आप इस चानल पे नए है तो मेरा यह चानल सब्सक्राइब कीजिए यह वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपके Android TV में एक application इंस्टॉल करना होगा यह application मैंने description box में भी दिया है और comment box में भी पीन करके रखा है आप वहाँ पे जाके उसको अपके mobile में डाउनलोड कर सकते हो और उसको side load कर सकते हो आपके TV में तो इस application का नाम है यह window यह application मैंने पहले भी पहले वीडियो में बताया था यह application आपको Android TV में आपको इंस्टॉल करना होगा यह full version है इंस्टॉल होने के बाद आपको Android TV के setting में जाना होगा setting में आपको device preference में जाना है वहाँ से आपको screen saver से लेक करना है यहाँ पर आपको जो application अभी इंस्टॉल किया था उसको से लेक करना है इसको full screen mode और night mode on करना है अगर आप sound चाहते हैं तो sound को भी on करना है start now करने से अभी यह शुरू हो जाएगा यहाँ से आपको उसका time भी set कर सकते हो जिन Android TV में screen saver option नहीं है ऐसे में उनको उस application को open करना होगा open की करने के बाद वहाँ पर आपको location set करना है आपको जो location set किया तो आपको update मिलता रहेगा और यहाँ से आपको setting कर सकते हो जैसे कि जिस Android TV में screen saver का option रहेगा उस तरह से इसको setting कर सकते हो इस icon को select करके आप कोई भी landscape choose कर सकते हो यहाँ पर बहुत सारे option दिये गया है उसमें से जो भी आपको पसंद आता है उसे select कर सकते हो पहले room में live landscape दिये गये है और नीचे वाले steady wallpaper दिये है वो भी बहुत beautiful है उसमें से कोई भी आप select करके आपके TV के home screen पे आप उसे देखबा सकते हो दोस्तों अकर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए करेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू दोस्तों प्लाज़ दोस्तों सकते हो